नमस्कार दोस्तों, क्लास नाइथ मारे स्टेट बोर्ट मैथेमेटिक्स पर फिर्स्ट अल्ली ब्रावस में चप्टर नूम्बर सेकेंड रियल नूम्बर्स कॉश्चन नूम्बर टू प्रक्टिसेट 2.1 अब हम पहले कॉश्चन वन स्वाल करेंगे 127 को हमें 200 से डिवाइड करना है तो 200 से 125, 127 तो 227 के टेबल में 200 है नहीं 2 से स्मालर है इसलिए हमें 0 लिकर पॉइंट दिनाया और यहां पे 0 लिनाया तो 2 से 12 को डिवाइड करो 2, 6, 12 तो 2, 6, 12 और यहां आगे 2 0s तो सब्टेट करो यहां पे 7 आएगा 00 फिर सब्टेक्शन होने के बाद decimal point हमने दिया है इसलिए 1 0 हम यहां पे ले सकते हैं तो 1 0 यहां पे put करने के बाद अब देखिए 2 से 7 को डिवाइड 2, 3 जा 6 तो 600 सब्टेक्शन करो यहां पे 100 आएगा फिर 1 0 हम ले सकते हैं 2 5 जा 10 और यह 2 0 जागे लो तो यहां पे denominator 0 आएगा अब 25 को हमें 99 से डिवाइड करना है तो 99 से 25 स्मालर है इसलिए हम 0 लेकर पॉइंट देना है यहां पे 0 लेना है तो 99 से डिवाइड होगा अभी 2 से 9 तूजा 18 9 तूजा 27 ग्रेटर होगा तो 99 तूजा 99 को 2 से मुल्टिप्लाई करो 198 आएगा तो 198 इसमें से हमें सब्टेक्ट करना है तो यहां पे रिमेंडर देखिए 10 माइनस 8 2 यहां पे 4 14 माइनस 95 अब एक हम जरू यहां पे ले सकते हैं और 99 9 यहां पे है 52 95 तूजा 45 96 तूजा 54 ग्रेटर होगा तो 5 से हम डिवाइड करें तो 99 को हमें 5 से मुल्टिप्लाई करना है तो मुल्टिप्लाई करने के बाद हमें अंसर मिलेगा देखिए मुल्टिप्लाई आप करिए 495 मिलेगा 495 सब्टेट करिए तो 10 माइनस 5 यहां पे 5 होगा यहां पे 1 11 माइनस 9 तो यहां पे होगा 2 25 मिल गया तो यहां पे पहले 25 ही था तो repeat हमें वही digit मिलने वाले है तो 0.25, 0.25, 2525 ऐसे मिलने वाले हैं तो इसका जो answer है वो हम लिखेंगे 0.25 bar, 0.25 bar जो है वो answer हमें लिखना है थर्ड question देखिए, 7 से 23 को divide करना है, तो 7, 3021, subtraction होआ, तो यहाँ पर 2 आएगा अब आगे decimal point के, यहाँ पर decimal point होता है, तो यहाँ पर digit है नहीं, इसका मतलब अब हमें decimal point देखर यहाँ पर 0 लेना है, तो 7, 2, 14, subtraction करो तो यहाँ पर 6 आएगा, 60, 7, 8, 56, subtraction करो, तो यहाँ पर रहेगा, 4, 40, 7, 5, 35, subtraction करो 5 रहेगा, 0, low, 7, 7, 49, 7 लिखना है, 49, subtraction करने के बाद यहाँ पर 1 रहेगा तो 1 हम यहाँ पर लेते हैं, तो 1, फिर 1, 0 लेना है, तो 7, 1, 0, 7, फिर subtraction करो यहाँ पर रहेगा, 3, 0, low, 7, 40, 28, फिर subtraction करो तो यहाँ पर रहेगा, 7, 40, 28, 2 रहेगा, अब 2 यहाँ है, remainder आगया 2 अब देखें, यहाँ पर भी remainder 2 आगया था, जब 2 आगया था, तब हमने डिवाड करा था, 7, 2, 14, यहाँ से तो 7, 2, 14 अब यहाँ पर भी, 7, 2, 14 आएगा, फिर remainder जो है, वो 6, यहाँ जो आएगा, और इसके आगया जो डिविजिन होगा, वो यहाँ से 2, 8, 5, 7, 1, 4 ऐसे ही आगे ही आएगा, तो वो repeat होता चला जाएगा, तो 23 upon 7 को हमें answer लिखना है, 3.285714, 2 से लेकर 4 तक repeat होने वाले हैं, तो यहाँ पर आगे फिर 2 होगा, और repetition मिलेगा, तो 23 by 7 को हमें ऐसे लिखना है, फिर जो question number 4 है, वो देखे 4 upon 5, तो 4 को 5 से multiply करने के बाद, 5, 8 जा, 40, 0.8, answer मिलेगा, 17 को देखे 8 से divide करना है, तो 8, 2, 16, subtraction करो, फिर 5th question में, तो यहाँ पर 1, 8, 1, 8, subtraction करो, 2, 20, 8, 2, 16, देखे, 2 के बाद point देना है हमें, तो 2.12, 4, यहाँ पर 5, 2.125, answer आएगा, इसका, question number 3, write the following rational numbers in PYQ form, तो यह जो numbers हैं, वो non-terminating recurring type के decimal numbers हैं, तो इनको जैसे conversion करना, यह के example हमने पहले लिया है, तो first or second question आपको solve करने आएंगे, यहाँ इसे, मैं थर्ड question जो है, वो अभी solve करने वाला हूं, तो 3.17 बार देखिए, let x is equal to 3.17 बार, 17 को बार हैं यहाँ पर, तो दोनों साइड को हमें, decimal point के आगे देखिए, 17, दो डिजिट रिपीट हो रहे हैं, तो 1 के आगे 2 zeros, तो 100 से दोनों साइड को multiply करना है, इससे पहले हमें लिखना है, x is equal to 3.17 का बार है, इसलिए 17, 17, 17, ऐसे लिखो infinity तक, यह हो गया equation number 1, अब हम लिखते हैं, multiply both sides by 100, तो multiply both sides by 100, 100 को x से multiply करने के बाद 100 x, अब जब 100 से multiply करेंगे, तो decimal point 2 digit right side को चला जाएगा, तो यहाँ पर 3, 17, 0.17, 17, 17, 17 अब तो infinity तक यह आएगा, अब equation number 2, तो आमें लिखना है equation 1 को 2 से subtract करना है, subtract equation 1 from equation 2, अब subtraction करने के बाद देखिए, 100 x minus 1 x, तो यह होगा 99 x is equal to 317.171717 अब तो infinity तक, minus यहाँ पर 3.177, तो 1717, तो 3 और decimal point के आगे decimal point निचे, तो यहाँ पर 171717 अब तो infinity, अब subtraction करो, decimal point के आगे 1717 infinity तिखा है, तो यह cancel होगा, 7 minus 3, यहाँ पर होगा 4, 1, 3, तो answer मिलगा 314.0, तो x is equal to 314, को 99 से divide करो, तो 314 divided by 99, अब 314 और 99, इन दोनों नमबर को, कौनसे नमबर से divide होता है, क्या, वो देखिए, तो नहीं होता है, तो simplest form में यही answer रखिए, question number 4, आप solve कर सकता है, देखिए, 15.89 है, तो हमें 15.89, 8, 9, 8, 9, इसे लिखना है, और दोनों साइड को हमें, 2 digit repeat हो रहा हैं, तो 100 से multiply करना है, फिर equation 1 को 2 से subtract करो, और same जो procedure है, वो follow करो, answer मिल जाएगा, question number 5 भी, जो है, देखिए, 2.514 है, 514 को बार है, तो 3 digit repeat हो रहा हैं, तो दोनों साइड को हमें, 1000 से multiply करना पड़ेगा, तो यह question हम solve करेंगे, कि suppose x is equal to 2.514 बार, तो यह होगा, x is equal to 2.514, यहाँ पे भी 514 up to infinity, अब यहाँ पे हमें लिखना है कि multiply both sides by 1000, तो यह होगा, 1000, x is equal to 2.514, तो यह होगा, 1000, x is equal to 2.514, यहाँ पे 0.514 up to infinity, अब equation 2 से 1 को subtract करना है, तो आप stepwise लिख सकते हैं, टाइम बचाने के लिए मैं थोड़ा fast बता रहा हूँ, 1000, x minus x, यह होगा, 999, x, अब यह 2.514.514, से हमें minus करना है, 2.514, 514 up to infinity, तो यहाँ पे तो 0 ही आएगा, तो यहाँ पे रहेगा, 2152, तो अंसर लिखना है, 2512, अब x की वैल्यू, आएगी, x is equal to 2512 divided by 999, तो इस वीडियो में बस इतना ही, अभी next 2.2 के लिए हम आगे, next वीडियो में, जो है, वो पाइंट लेंगे, rational और irrational numbers, तो irrational numbers and real numbers, ठीक, थैंक्यू दोस्तों, अश।